आदर व सम्मान के योग प्रातः स्मरणीय पूजनीय गीता मनीषी स्वामी ज्ञानानंद जी महाराज, जिनके विचारों को, जिनके उद्बोधन को आपने सुना और उन्होंने सबसे पहले आशीर्वचन देकर हमें लाभान्वित किया, उनका आभारी हूँ। बाबू अनंतराम जनता महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर राजबीर सिंह जी, जिन्होंने प्रस्तावना रखी इस विषय की। डॉक्टर कामराज सिंधु, जो हमेशा प्रयासरत रहते हैं कि कैसे अच्छे अच्छे विद्वान लोगों को, कैसे कैसे अच्छे विचारकों को, कैसे कैसे अच्छे साहित्यकारों को एक मंच पर लाकर विचार साझा किए जाएं और न केवल भारत में अपितु पूरे विश्व में उनके ये कार्यक्रम चलते रहते हैं, वह बधाई के पात्र हैं। ऋणी हूँ उनका कि बार बार मुझे अनेक मंचों पर आने का आग्रह करते रहते हैं, याद दिलाते रहते हैं, ताकि कहीं पर भी कोई चीज़ मिस ना हो जाए। आज के कार्यक्रम में जुड़े श्री हजारिका जी, श्री शुक्ला जी, नॉर्वे से जुड़े, पोलैंड से जुड़े सभी विद्वान, सभी मित्रगण, सभी साथीगण और सभी शोधार्थी, सभी विद्यार्थी। आज डॉक्टर ऋषिपाल ने एक बहुत महत्वपूर्ण विषय चुना कि शिक्षा का दर्शन क्या हो, शिक्षा का मूल तत्व क्या हो, शिक्षा कैसे राष्ट्र निर्माण में अपनी भूमिका निभा सकती है। ऐसे कुछ विचार हम सब लोग साझा करें, इस सब की चर्चा करें जो भारत के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण विषय रहा और रहेगा भी। भारत यदि विश्वगुरु था तो अपनी शिक्षा पद्धति, अपनी शिक्षा प्रणाली और अपनी गुरु शिक्षा परंपरा के कारण था। और पुनः यदि भारत को विश्वगुरु बनना है तो भारत को अपनी गुरु शिक्षा प्रणाली, गुरु शिक्षा पद्धति, अपनी गुरु परंपरा को पुनः जागृत करना होगा, उसका पुनः उद्धार करना होगा और उस लकीर पर हमें पुनः सोचना होगा, विचार करना होगा, ताकि हम इस विश्व को एक नई दिशा दे सकें। सबसे पहले मैं आप लोगों से चर्चा करूंगा कि आखिर शिक्षा है क्या। शिक्षा मनुष्य के जीवन के परिष्कार एवं विकास की प्रणाली है।
जीवन के प्रत्येक अनुभव को शिक्षा कहा जा सकता है। वास्तव में मानव जीवन ही शिक्षा है और शिक्षा ही जीवन है, इस बात को समझना होगा, जिसकी चर्चा गीता मनीषी जी ने भी आप सबसे की कि शिक्षा केवल जीविका का साधन ना हो, शिक्षा जीवन जीने की कला हो। और मैंने तो अपने विश्वविद्यालय का जो ध्येय वाक्य है वो भी यही लिखा कि शिक्षा जीवनाय ना तो जीविकाय, यानी शिक्षा जीवन के लिए है ना कि जीविका के लिए। और जिस दिन इस बेसिक सी, इस बुनियादी बात को हम सब लोग समझ लेंगे, उस दिन शिक्षा के प्रति हम सबकी दृष्टि, हम सबकी दृष्टि इस विषय पर बदलेगी। वो अत्यंत महत्वपूर्ण दिन होगा जितने, जिस दिन हम ये थोड़ी सी बात को समझने का प्रयास करेंगे। शिक्षा एक ऐसा जो भी व्यवहार जो मनुष्य के ज्ञान की परिधि को विकसित करे, अंतर्दृष्टि को गहरा करे, प्रतिक्रियाओं का परिष्कार करे, क्रियाओं को उत्तेजित करे या किसी न किसी रूप में उसे प्रभावित करे, वह शिक्षा है। ये शिक्षा का मूल है, यानी शिक्षा की मूल परिभाषा यदि हम देखें तो वह यह बनती है। शिक्षा का लक्ष्य क्या हो? व्यक्तित्व का संतुलित एवं संपूर्ण विकास। ये शिक्षा यानी आंतरिक शक्तियों का, जिसकी चर्चा स्वामी जी ने भी की, आंतरिक शक्तियों का सर्वांगीण विकास, अर्थात शरीर, मन, बुद्धि और आत्मा का विकास, यह शिक्षा का लक्ष्य होना चाहिए। और आप समझ सकते हैं कि जो शिक्षा हम दे रहे हैं वो शिक्षा इन विचारों के कितनी विपरीत है, कितनी भिन्न है, ये हमें समझना होगा। शिक्षा के माध्यम से सहस्रों वर्षों से समाज द्वारा अर्जित अनुभव हस्तांतरित होते हैं। अपनी राष्ट्रीय धाती एवं संस्कृति का ग्रहण होता है, अर्थात शिक्षा शारीरिक, मानसिक, नैतिक एवं आध्यात्मिक विकास, चरित्र निर्माण, सामाजिकरण एवं मनुष्य की संज्ञा पाने योग्य है। यदि ये शिक्षा करती है तो शिक्षा का माध्यम से ये हम सब कुछ पा सकते हैं, यानी संपूर्ण विकास, सर्वांगीण विकास, होलिस्टिक एजुकेशन, ये हमें शिक्षा के माध्यम से अचीव करना है। शिक्षा के माध्यम से सबसे महत्वपूर्ण यदि कोई चीज़ है तो वो सोच में परिवर्तन लाना है। आप आइंस्टीन का उदाहरण लें। आइंस्टीन हमेशा अपने सादे वेशभूषा में रहते थे और अक्सर लेबोरेटरीज में काम करते हुए, प्रयोगशालाओं में काम करते हुए कपड़े गंदे भी हो जाते थे। और एक दिन पत्नी ने कहा कि शाम को खाने पर, रात्रि भोजन पर कुछ लोग, कुछ मेहमान, कुछ खास मेहमान आने वाले हैं, तो तुम अपने कपड़े बदल कर आना। आइंस्टीन उन सबसे मिलने नया सूट बूट डालकर आए और आते ही खाना सारा कपड़ों पर लगा लिया। तो सबने पूछा ये क्या? तो उन्होंने कहा कि ये सब लोग आइंस्टीन से तो नहीं मिलने आए, ये सब लोग आइंस्टीन का भोजन करने आए हैं। तो आइंस्टाइन जिस रूप में उन्हें मिलेगा उस रूप को भोजन करवाना भी अत्यंत आवश्यक है। ये आइंस्टीन की सादगी थी। यानी शिक्षा के माध्यम से आइंस्टीन के भीतर के व्यक्ति का परिष्कार हुआ तो उसे बाहर की वेशभूषा की कोई चिंता नहीं रही। यह अत्यंत महत्वपूर्ण है समझना। आप सुकरात का उदाहरण लें। सुकरात ने कहा कि अपने अज्ञान को जानना सबसे बड़ा ज्ञान है। यानी दुनिया में यदि सबसे बड़ा कोई ज्ञान है तो अपने अज्ञान को जानना। जब यूनान की देवी से लोग पूछने गए कि इस सदी का सबसे ज्ञानी व्यक्ति कौन है, तो देवी माँ ने कहा सुकरात। जब सुकरात के पास गए तो सुकरात ने कहा कि देवी माँ को भूल लगी होगी, मैं तो दुनिया का सबसे अज्ञानी व्यक्ति हूँ। वापस दोबारा माँ के पास जाते हैं, देवी माँ के पास, और लोग कहते हैं कि माँ तुमने हमें झूठ बोला, सुकरात तो कहता है कि मैं दुनिया का सबसे अज्ञानी, सबसे मूर्ख आदमी हूँ। तो माँ ने कहा कि सुकरात का यही सबसे बड़ा ज्ञान है कि वो ज्ञानी होते हुए भी अपने अज्ञान को पहचानता है। हमें भी अपने अज्ञान को पहचानना होगा, हमें भी ये समझना होगा कि लंबी लंबी डिग्रियाँ लगाकर, लंबे लंबे अपने साथ उपनाम लगाकर कोई शिक्षा में परिष्कृत नहीं होता। शिक्षा अपने अज्ञान को जानने का एक माध्यम है। शिक्षा के माध्यम से प्रत्येक पीढ़ी के साथ समाज की प्राचीन विधि का संरक्षण, संवर्धन और हस्तांतरण होता है। क्या अक्षर ज्ञान या पाठ्य पुस्तकों का अध्ययन ही शिक्षा है? ये प्रश्न हम सबके आगे है और एक ये यक्ष प्रश्न है। मानव ज्ञान का थोड़ा अंश भाषा एवं इससे भी थोड़ा अंश लिपिबद्ध है। इसलिए इतना बड़ा अंश, इसीलिए न्यूटन ने कहा कि I am only searching few pebbles on the sea shore, I only know a tip of the iceberg, yet a lot remains. ये न्यूटन जैसा व्यक्ति जो पिछली सदी का एक महान वैज्ञानिक था, वह भी कहता है। इसलिए जो हमें मिलता है अक्षर ज्ञान या लिपिबद्ध ज्ञान, वह बहुत मामूली, बहुत थोड़ा सा है। और इसे पढ़कर जो हम तथाकथित अपने आप को शिक्षित कहते हैं, वो भूल हमें कभी नहीं करनी, अन्यथा हमारे साथ क्या होता है। मैंने एक छोटा सा किस्सा सुना कि गांव में एक लड़का पढ़ लिख कर आ गया और उसने गांव वालों को समझाना शुरू किया कि खेती मौसम आजकल पता लग जाता है कि बारिश कब आएगी, उस हिसाब से अपनी बिजाई करेंगे। लोगों ने कहा पढ़ लिख कर आया, इसकी बात को मानना चाहिए। लोगों ने उसे कहा कि बारिश आएगी कब? उसने कहा मौसम विभाग है, मैं अभी फ़ोन करता हूँ और उनसे पूछता हूँ। उसने मौसम विभाग में फ़ोन लगाया और पूछा। मौसम विभाग वालों ने कहा कि लगभग एक महीने के अंदर आएगी। लोगों ने उस हिसाब से तैयारी करनी शुरू कर दी। अब पंद्रह दिन बीते, तीन हफ्ते बीते, बारिश का कोई असर नहीं। वो लड़का बार बार फ़ोन करे, मौसम विभाग कहे अब तो बहुत जल्दी आने वाली है। उसने कहा कि तुम्हारा मौसम विभाग क्या बताता है, तुम्हारी सुइयां क्या बताती हैं, बारिश कब आएगी? तो जो मौसम विभाग में व्यक्ति था उसने जो बात कही वो हम सबकी दृष्टि को बदल सकती है। उस व्यक्ति ने कहा कि मुझे ये तो पता नहीं कि हमारे सुई और यंत्र क्या बताते हैं, पर मुझे इतना पता है कि पड़ोस के गांव में लोग बड़ी तेज़ी से लकड़ियां इकट्ठी कर रहे हैं, इसलिए बारिश आने वाली। यानी ये दृष्टि जो अनपढ़ व्यक्ति है वो भी इस बात को समझता है, और जो तथाकथित पढ़ा लिखा है उसकी दृष्टि और एक अनपढ़ व्यक्ति की दृष्टि में क्या भेद हो सकता है, ये हम समझ सकते हैं। शिक्षा एक संस्कार प्रक्रिया है। माता पिता, परिजन, पुरजन, गुरुजन, अग्रपाठी, सहपाठी, समाज के नेता, अधिष्ठाता सभी नवीन पीढ़ी पर विभिन्न प्रकार से संस्कार डालते हैं और इन्हीं संस्कारों से हम आगे बढ़ते हैं। शिक्षा संस्था एवं बाहर का वातावरण दोनों संस्कारक्षम होने चाहिए। यदि विरोध रहे तो समन्वित, एकीकृत, सर्वांगपूर्ण अखंड व्यक्तित्व का विकास न होकर प्रकृति में विभिन्न निष्ठाओं का समावेश होता है, यानी जीवन अखंड न होकर खंड खंड बनता है। भारतीय संस्कृति में शिक्षा को पवित्रतम प्रक्रिया, जैसा स्वामी जी ने कहा कि शिक्षा को पवित्रतम प्रक्रिया हमने माना, गीता ने कहा ना ही ज्ञान ज्ञानेन सदृशम पवित्रम ही विद्यते। महाभारत में कहा गया नास्ति विद्या समय चक्षु। दर्शन में कहा गया ज्ञान को प्रकाश एवं अज्ञान को अंधकार, और इसीलिए हमें कहा गया तमसो मा ज्योतिर्गमय, यानी अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलो। यानी शिक्षा वह जो हमें असत्य से सत्य की ओर ले जाए, शिक्षा वह जो हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाए, शिक्षा वह जो हमें मृत्यु से मोक्ष की तरफ ले जाए, शिक्षा वह जो हमें बूंद से सागर बनाए, शिक्षा वह जो हमें सीप से मोती बनाए, शिक्षा वह जो हमें जागने से जागरण की अवस्था में ले जाए। शिक्षा एक आध्यात्मिक प्रक्रिया है। शिक्षा जीवन का विकास है और जीवन का अधिष्ठान क्या है? अध्यात्म। और अध्यात्म का संबंध आत्मा से है। आत्मा मनुष्य सत्ता का अंतरतम मर्म है। आत्मा मन, बुद्धि, इंद्रियों एवं अहंकार से परे है। आत्मा समस्त ज्ञान का आधार है। शिक्षा ज्ञान की साधना है, ज्ञान चेतना का विकास है। अतः शिक्षा चेतना का ही संवर्धन होना चाहिए। यानी शिक्षा वह होनी चाहिए कि जो हमारी चेतना का विकास करे। बाबा फरीद ने कहा कि ये सब कुछ मिट्टी है, जो कुछ हम पा रहे हैं सब मिट्टी है। इसलिए उन्होंने लिखा, वेख फरीदा मिट्टी खुली, मिट्टी उत्ते मिट्टी डुल्ली, मिट्टी हसे मिट्टी रोवे, अंत मिट्टी दा मिट्टी होवे, ना कर बंदिया मेरी मेरी, ना ए तेरी ना ए मेरी, चार दिनां दा मेला दुनिया, फिर मिट्टी दी बन गई ढेरी, ना कर इत्थे हेरा फेरी, ना कर ना पढ़ ए किताबां दी ढेरी, मिट्टी नाल ना धोखा कर तूं, तू भी मिट्टी ओह् भी मिट्टी, जात पात दी गल ना कर तूं, जात भी मिट्टी पात भी मिट्टी, जात सिर्फ खुदा दी उच्ची, बाकी सब कुछ मिट्टी मिट्टी। यानी अब हमें ये देखना है कि शिक्षा का मूल तत्व क्या हो, क्या वो बुद्धि के विकास के लिए हो या वो चेतना के संवर्धन यानी आत्म विकास के लिए हो, ये हमें सोचना पड़ेगा। क्योंकि हमारे धर्म ग्रंथ, हमारे देश की जो अवधारणा है वो ये कहती है कि शिक्षा और ज्ञान वह हैं जो आत्मा के संवर्धन में, जो चेतना के विकास में सहायता करें। और उस चेतना के विकास को यदि हम बुनियादी विकास शिक्षा में लेंगे, अन्यथा केवल हम बुद्धि के विकास की बात करें, केवल आईक्यू की बात करें और ईक्यू और एसक्यू की शिक्षा में बात ना करें, हमारी शिक्षा पद्धति आईक्यू में भी, बुद्धि में भी केवल एक स्मृति का memory, it is only a test of memory. जितने भी हम एग्जामिनेशंस लेते हैं, believe me, it's all a test of memory, it is not a test of the student. It is only a small portion of the student which we are testing, and that is not even intellect, that is only a portion of memory, and that is why cramming has creeped into our process. Otherwise, शिक्षा क्रिएटिव होनी चाहिए, ना कि क्रैम्ड अप होनी चाहिए। हमने शिक्षा को केवल क्रैमिंग पर लाकर खड़ा कर दिया, केवल कुंजियों का माध्यम, केवल शॉर्ट नोट्स का माध्यम, केवल सिर्फ और सिर्फ छोटे नोट्स, शॉर्ट नोट्स पर बेसिक हमारी क्लासरूम टीचिंग रह गई, जबकि हमारी शिक्षा एक होलिस्टिक इम्प्रूवमेंट, एक होलिस्टिक अप्रोच की थी और उस पर हमें कायम रहना चाहिए। धर्म ग्रंथ कहते हैं कि विद्या श्रद्धा द्वारा प्राप्त होती है। गीता कहती है, जैसा स्वामी जी ने भी कहा, श्रद्धावान लभते ज्ञानम। प्रेम, आदर एवं विश्वास के सम्मिलित भाव को श्रद्धा कहते हैं। यानी जिसमें प्रेम हो गुरु और शिष्य का, जिसमें आदर हो शिष्य का गुरु के प्रति, और जिसमें विश्वास हो दोनों का एक दूसरे के प्रति, वह श्रद्धा के भाव को बनाता है और श्रद्धा जिसमें होगी वही ज्ञान को पाएगा। श्रद्धा का विपरीत भाव अहंकार है। अहंकार से हमारी चेतना संकुचित होती है और जितने भी आज के भौतिकवादी साधन हैं, जितनी भी भौतिकता हमने बढ़ाई है, वह केवल और केवल हमारे अहंकार को पोषित करती है। और अहंकार दुनिया में किसी का नहीं रहा, चाहे वो कंस था, चाहे वो रावण था, चाहे वो सिकंदर था। सिकंदर जब मरा तो उसकी माँ दहाड़े मार मार कर रोई और किसी ने लिखा, ਰੋਵੇ ਮਾਂ ਸਿਕੰਦਰ ਦੀ ਕਰਕੇ ਮੱਥਾ ਟੇਢੇ ਨੂੰ, ਕਬਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੇ ਸਿਆਪਾ, ਆਖੇ ਰੁੜ੍ਹ ਗਿਆ ਰੱਬ ਬੇੜੇ ਨੂੰ। ਅਰਸ਼ੋਂ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਸੀ ਆਈ, ਛੱਡ ਦੇ ਝਗੜੇ ਝੇੜੇ ਨੂੰ, ਇੱਥੇ ਕਈ ਸਿਕੰਦਰ ਆਏ, ਤੂੰ ਰੋਂਦੀ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਨੂੰ। यानी इस दुनिया में अनेकों अहंकार से परिपूर्ण लोग आए जिनका नामो निशान भी नहीं रहा। मुसोलिनी, लेनिन, सद्दाम, दुनिया भर के लोग, हिटलर, नेपोलियन, चर्चिल, जिन लोगों का नामो निशान भी नहीं रहा और जिन लोगों का अंत भी बहुत कष्टदायक हुआ। इसलिए हमने विद्या में सरस्वती को विद्या देवी का रूप देकर श्रद्धा के भाव को आध्यात्मिक रूप दिया और इसलिए श्रद्धा का भाव बच्चों में जगाना अत्यंत महत्वपूर्ण है। और शिक्षा के अर्जन में जितना गुरु का महत्व है, गुरु के सहयोग से बालक विद्या मार्ग पर चलता है। गुरु का सहयोग श्रद्धा और सेवा से प्राप्त होता है। वास्तव में विद्या गुरु की ओर से शिष्य के प्रति आत्मदान है, अतः विद्या का व्यवसाय नहीं हो सकता। इस बात को हमें समझना होगा, क्योंकि जितनी ये ट्यूशन, जितनी ये कोचिंग, जितना ये पैसा शिक्षा को एक व्यापार बनाकर जो हमने अपने देश में छोड़ा है, उसको, उसके बुनियादी स्वरूप को समझना होगा कि विद्या गुरु की ओर से शिष्य के प्रति आत्मदान है, इसलिए इसका व्यवसाय नहीं हो सकता। इस बात को समझना होगा। विद्या एक बौद्धिक साधना है। गीता में कहा, क्रोधात भवति सम्मोह, सम्मोहात स्मृति विभ्रम, स्मृति भ्रंशात बुद्धि नाशो, बुद्धि नाशात प्रणश्यति। यानी क्रोध से अविवेक, अविवेक से स्मरण शक्ति भ्रमित होती है, स्मृति के भ्रमित होने से बुद्धि नाश, और बुद्धि नाश से व्यक्ति दोष साधन से गिर जाता है। इस बात को हमें समझना होगा। विद्या की साधना की सफलता हेतु मन के विकारों से बचाना। और स्वामी जी ने जिस बात की चर्चा की कि मन का विकार, कबीर दास जी ने भी लिखा, केशो क्या बिगाड़िया, जो मुंडे सो बार, मन को काहे न मुंडिये, जामे विषय विकार। यानी तू अपने बालों को क्यों काटता है? काटना है, मूंडना है तो अपने मन को मूंड, जिसमें कि विकार पैदा होते हैं। इसलिए विद्या की साधना की सफलता के लिए मन के विकारों से, मन को हमें विकारों से बचाना होगा। अतः शिक्षा में ब्रह्मचर्य की भूमिका। ब्रह्मचर्य संयम और साधना का सनातन मंत्र है। स्वामी विवेकानंद जब जर्मनी में गए तो पायल डायसन ने एक बहुत बड़ी एनसाइक्लोपीडिया लिखा था और स्वामी जी को दिया कि ये पुस्तक कैसी है। स्वामी जी को पुस्तक देकर वो कॉफ़ी बनाने गए, जब तक वापस आए तो पुस्तक बंद करके स्वामी जी रख गए। तो पॉल डायसन को लगा कि पंद्रह मिनट में कोई व्यक्ति इतना बड़ा पुस्तक को कैसे पढ़ सकता है। तो उन्होंने स्वामी जी से पूछा, तो स्वामी, उसको शक भी हुआ। उसने परीक्षा के लिए स्वामी जी से पूछा कि ये पुस्तक में ये भाव कहाँ लिखा है। तो स्वामी जी ने तुरंत बताया कि इस पेज पर ऊपर से इतनी लाइन। तो वो बड़ा हैरान हुआ, उसने कहा ये कैसे संभव है। तो स्वामी जी ने कहा कि ब्रह्मचर्य और अभ्यास और संयम, ये तीन बातें स्वामी जी ने वहाँ पर भी की, जिसकी चर्चा मैं आप लोगों से कर रहा हूँ कि शिक्षा में ब्रह्मचर्य की भूमिका, ब्रह्मचर्य संयम और साधना का सनातन मंत्र है। इसलिए जो हमारे यहाँ परिकल्पना की गई शिक्षा की और पहले 25 वर्ष ब्रह्मचर्य की, बिल्कुल साइंटिफिक, बिल्कुल वैज्ञानिक।
और संयम और साधना दोनों की पीठिका पर होती है ज्ञान की साधना। और ज्ञान को यदि साधना है तो इनकी पीठ हमें बनानी पड़ेगी। शिक्षा संस्कृति की प्रणाली है। वास्तव में संयम और साधना के द्वारा प्रकृति का परिष्कार और उन्नयन वही संस्कृति कहलाता है। ज्ञान, चरित्र और संस्कृति त्रिवेणी के संगम से ही शिक्षा जीवन का तीर्थराज बनती है। और कोई तीर्थराज नहीं है हम सब शिक्षा से जुड़े लोगों के लिए। केवल इन तीन चीज़ों का मेल कि ज्ञान, चरित्र और संस्कृति, यदि इन तीनों की त्रिवेणी बनाएँगे, इस त्रिवेणी का संगम बनाएँगे और उसमें डुबकी लगाएँगे तो शिक्षा जीवन का तीर्थराज बनेगी, ये मेरा मानना है। ज्ञान के अर्जन को शिक्षा माना जाता है। जैसा मैंने कहा कि ज्ञान जीवन के विकास का साधन है और जीवन का लक्ष्य सत्य की खोज है, जिसकी चर्चा भी स्वामी जी ने की। शिक्षा को बौद्धिक ज्ञान का अर्जन न मानकर, जैसा मैंने शुरू में कहा, जीवन निर्माण के व्यापक रूप में देखना होगा। और यदि जीवन निर्माण की बात हम करेंगे तो शिक्षा का मूल तत्व भी बदलेगा, शिक्षा का उद्देश्य भी अलग होगा, शिक्षा का दर्शन भी अलग होगा, शिक्षा का मनोविज्ञान भी अलग होगा। और शिक्षा और संस्कार के द्वारा जो जीवन विकसित होता है, इसी विकास को सभ्यता और संस्कृति कहते हैं। अतः शिक्षा प्रकृत मानव, जो रॉ मानव है, को सभ्य और सुसंस्कृत बनाती है। Education is your journey from imperfection to perfection. और यदि शिक्षा यह कर सकती है तो वह शिक्षा मूल रूप से आपके लिए शिक्षा है, अन्यथा सारी की सारी शिक्षा बेकार। मैंने एक छोटा सा उदाहरण पढ़ा। एक लड़का था ओकियो, उसका बायां हाथ नहीं था और वो सेंसुई में चैंपियन बनना चाहता था। अब वो एक गुरु के पास गया और गुरु ने उसे एक ही बात कही कि तू अपने दाएँ पैर से किक लगा। सालों साल बीत गए, ये लड़का अपने दाएँ पैर से किक लगाता रहा और गुरु से बार-बार अपेक्षा करता रहा कि शायद गुरु कुछ और मंत्र देंगे। और एक दिन तो उसने गुरु से कंप्लेंट भी की कि गुरुजी आपने केवल मेरे को एक ही चीज़ सिखाई है। उसने कहा अपने लक्ष्य पर ध्यान दे। और जब मौका आया, जब फाइनल हुआ सेंसुई बनने का, तो उस दिन वही किक ने उसे जिताया। तो गुरु ने कहा कि जो किक तुझे मैंने सिखाई उसे दूसरा व्यक्ति तेरे बाएँ हाथ को पकड़कर ही तुझे गिरा सकता था, और क्योंकि तेरा बायां हाथ है नहीं इसलिए तुझे वो पकड़ नहीं सकता था। ये है गुरु का असली रूप। ये ऐसे गुरुओं की आवश्यकता इस देश को है जो शिक्षा के मायने बदल सकें, जो शिक्षा के मूल तत्व को पहचान सकें, जो शिक्षा के दर्शन को पहचान सकें। अब थोड़ी सी बात शिक्षा के दर्शन की कि दृश्यते यथार्थ तत्वमेव, जिसके द्वारा यथार्थ तत्व या स्वरूप का ज्ञान होता है, उसे दर्शन कहते हैं। अनेक लोगों ने इसकी अनेक परिभाषाएँ दी। जिस सार्वभौम सैद्धांतिक आधार पर किसी कार्य के उद्देश्य, पद्धति, प्रणाली, कार्यक्रम आदि का संयोजन होता है, उसी आधार को हम दर्शन कहते हैं। और इस दर्शन की परिभाषा में हमें शिक्षा को ढालना होगा, शिक्षा को बनाना होगा। जिस प्रकार प्रत्येक मानव जीवन का दार्शनिक पक्ष है, उसी प्रकार शिक्षा का भी एक दार्शनिक आधार है। उसी दार्शनिक आधार पर विभिन्न देशों में शिक्षा के उद्देश्य, पद्धति, संगठन की व्यवस्था की जाती है। परंतु इतने साल हुए, लगभग आज़ादी को भी अब तिहत्तर साल हो चले, हमने अभी तक अपने शिक्षा के दर्शन को नहीं बनाया। और किसी भी राष्ट्र के जीवन पर आधारित प्रत्येक देश का अपना शिक्षा का दर्शन होता है। भारतीय शिक्षा के संबंध में विचार करते समय हमें भारतीय जीवन दर्शन के उन तथ्यों को स्पष्ट करना होगा जो इस सनातन राष्ट्र जीवन को एक सूत्र में पिरोए हुए हैं। हम, जैसा मैंने कहा, पिछले तिहत्तर सालों में क्यों अपना कोई दर्शन नहीं बना पाए, उसके अनेकों कारण हो सकते हैं। जैसे राजनेताओं द्वारा सनातन राष्ट्रीय जीवन दर्शन की उपेक्षा, नवीन जीवन दर्शन को प्रस्थापित नहीं कर सकना, राजनेताओं में चिंतन प्रक्रिया की शून्यता। हम नारा समाज्यवाद का देते हैं, आस्था लोकतंत्र में व्यक्त करते हैं। एक तरफ राष्ट्रीयकरण, दूसरी तरफ व्यक्तिगत स्वतंत्रता में विश्वास की बात करते हैं। हमारी प्रशंसा तो हम भारतीय संस्कृति की करते हैं और व्यवहार हम भौतिकवादी करते हैं। सिद्धांतहीन राजनीति ने देश को आस्थाहीन बनाकर घोर विनाश के कगार पर खड़ा किया है। परिणाम स्वरूप भारतीय शिक्षा दिशाहीन है। परंतु मैं धन्यवाद देता हूँ आज के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, जिन्होंने नई शिक्षा नीति के माध्यम से शिक्षा के मूल तत्व, शिक्षा के दर्शन, शिक्षा के उद्देश्य को पहचानने का प्रयास किया है। और मैं विश्वास करता हूँ कि जो आने वाली शिक्षा पीढ़, शिक्षा पॉलिसी है, वो हमें एक नई राष्ट्र को दशा देगी, राष्ट्र को एक नई दिशा देगी, राष्ट्र पुनः उन मूल्यों को स्थापित करेगा जिन मूल्यों के कारण भारत विश्वगुरु कहलाता था।
हमारे देश में विभिन्न विभिन्न दार्शनिक सिद्धांत हैं, अनेक देशों में अनेक दार्शनिक सिद्धांत हैं, इसलिए अनेक देशों में शिक्षा पद्धति भी अलग-अलग है। परंतु हमने बाहर से आयातित शिक्षा के दर्शन को अपने देश में लाकर जो भूल की, मैं समझता हूँ कि आने वाली सरकारें उसको ठीक करेंगी, जिसकी ओर उन्होंने एक कदम रखा और प्रयास करने का करना आरंभ किया। रूसो ने कहा कि प्रत्येक बालक जन्म के समय निर्विकार होता है, समाज का संपर्क उसे दूषित बनाता है। लहरों को खामोश देखकर यह मत समझना कि समंदर में रवानी नहीं है। लहरों को खामोश देखकर यह मत समझना कि समंदर में रवानी नहीं है। हम जब भी उठेंगे तूफान बनकर उठेंगे, बस उठने की अभी ठानी नहीं है। परंतु नई शिक्षा प्रणाली हमारे उठने की, ठानने के प्रयास की एक शुरुआत है, जिसे मुझे लगता है कि आने वाले समय में काफ़ी उपयोगी होगी, काफ़ी लाभदायक होगी। मैं अब अपनी बात को छोटा करता हुआ, ज़्यादा इन आधारभूत सत्यों में ना जाता हुआ दो तीन बातें आप लोगों से करना चाहता हूँ। स्वामी विवेकानंद ने कहा कि प्रत्येक आत्मा ही अव्यक्त ब्रह्म है। बाह्य एवं अंतः प्रकृति दोनों का नियम कर बाह्य स्वरूप को अभिव्यक्त करना ही जीवन का लक्ष्य है। श्री अरविंद ने कहा कि अपनी प्रकृति को भगवान की प्रकृति के साथ एक स्वर करना, अपने संकल्प, कार्यकलाप एवं जीवन का भगवान का यंत्र बनाना, ये श्री अरविंदो ने कहा। और श्री अरविंदो ने कहा कि there is divinity in every child and the purpose of education is to take out that divinity. Shri Guru Golwalkar ने कहा कि समाज ही उस अव्यक्त ब्रह्म का विशाल एवं विराट व्यक्त रूप है, अतः जीवन को इस समाज रूपी परमेश्वर की सेवा में पूर्ण रूपेण समर्पित करना ही जीवन का परम लक्ष्य है। हमने कहा, वेदों ने कहा कि सा विद्या या विमुक्ते, विद्या वह जो मुक्ति कराए। भारतीय दर्शन में धर्म को सार्वभौमिक नियमों के रूप में माना गया, यानी धारणा धर्म इतियु धर्मो धार्यते प्रजा। वैशेषिक दर्शन कनाद के अनुसार यतो अभ्युदय निश्रेयस्य सिद्धि सा धर्म है, यानी जिससे निश्रेयस और श्रेयस दोनों की प्राप्ति होती है वह ही असल में धर्म है। मनु ने धर्म के दस लक्षण बताए, धृति, क्षमा, दम, असत्यम, शौचम, इंद्रिय निग्रह, श्री विद्या सत्यम, अक्रोधो दशकम धर्म लक्षणम, यानी धर्म के ये दस लक्षण मनु ने बताए। और व्यास जी ने तो महाभारत में कहा कि अठारह पुराणों का एक ही सार है, परोपकाराय पुण्याय पापाय पर पीड़नम। हमें अपने जीवन को इस ढंग से बनाना है कि हम शिक्षा के और शिक्षा पद्धति को भी इस ढंग से बनाना है कि हम उसके मूल तत्व, उसके उद्देश्य और उसके मनोविज्ञान से कहीं दूर ना जाएँ। अब छोटी-छोटी बातें आपसे करता हूँ कि आप एक बार सोच कर देखें। अंतिम बातें जो मैं आपसे करना चाहता हूँ, आप सोच कर देखें कि जैसे चकमक पत्थर में आग निहित है, ज्ञान मन में निहित है। कबीरदास जी ने कहा, जैसे तिल में तेल है, ज्यों चकमक में आग, तेरा साईं तुझ में है, तू जाग सके तो जाग। <coughs> मैं आपसे पूछता हूँ कि बीज को पेड़ बनना किसने सिखाया? पक्षी को घोंसला बनाना किसने सिखाया? साइबेरिया की सारस जो हज़ारों मील की यात्रा करने के बाद भारत पहुँचते हैं, किसने मार्गदर्शन किया? किसने उन्हें जीपीएस प्रोवाइड किया? हम एक गली से दूसरी गली बिना जीपीएस के नहीं जा सकते, परंतु ये सारस हज़ारों मील की यात्रा। हमारे मानव शरीर में एक कोशिका को बार-बार विभाजित करना, एक सेल से हम बने हैं, बार-बार विभाजित करना किसने सिखाया? एक सिंह को, शेर को अपने क्षेत्र की रक्षा का दायित्व बोध कहाँ से हुआ? वेल मछली को सैकड़ों मील दूर अपने साथियों से वार्ता करने की कला किसने सिखाई? नवजात शिशु को रोने, मुस्कुराने, खिलखिलाने का प्रशिक्षण कहाँ से मिला? ऐसे असंख्य प्रश्न यदि हम ये माने शिक्षा सीखना और सिखाना एक व्यवस्थित कार्य है, तो ऐसे असंख्य प्रश्नों के उत्तर हम नहीं दे सकते, परंतु उत्तर स्वयं प्राप्त होते हैं यदि वेदों की बात माने कि जीव में ज्ञान पहले से उपलब्ध है। और यदि हम इस बात को मानेंगे तो हमारी शिक्षा के प्रति दृष्टि बदलेगी। मेरा वजूद नहीं किसी तलवार और तख्तो ताज का मोहताज, क्योंकि सब कुछ मेरे अंदर निहित है। स्वामी विवेकानंद ने कहा कि हम सबके अंदर सुप्त शक्तियां हैं और शिक्षा का उद्देश्य उन सुप्त शक्तियों को जागृत करना है। मेरा वजूद नहीं किसी तलवार और तख्तो ताज के मोहताज, हम अपने ज्ञान और हुनर से लोगों के दिल पर राज करते हैं, अपने हर लफ्ज़ में कहल रखते हैं, रहें खामोश तो भी असर करते हैं। ये है भारत की संस्कृति। है ज़माने की बुराई हम में, मैं ये कहता हूँ कि है ज़माने की बुराई हम में, हम ज़माने को बुरा कहते हैं, जो समझ में ना आए किसी के, हम उसी को खुदा कहते हैं। है ज़माने से सीखना हमको, हम उसी को सिखाना चाहते हैं, जो ना दे संस्कृति की शिक्षा ना पैदा करे संस्कार, पढ़ना और पढ़ाना जहाँ है व्यापार, हम उसी को विद्या का दरबार कहते हैं। ये हमारी भूल है, इस भूल को हमें ठीक करना होगा और यदि हम इस भूल को ठीक कर पाए तो निश्चित तौर पर इस देश को इस नई शिक्षा पद्धति के माध्यम से हम एक ऐसी राह पर ले जाएंगे कि भारत पुनः विश्वगुरु स्थापित होगा। डॉक्टर राधाकृष्णन ने कहा था, उनको याद रखें उनके शब्दों को, कि विकास के नाम पर विज्ञान और तकनीक हमारे जीवन का आधार बने तो राक्षस राज की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। विज्ञान और तकनीक को हमें अपना गुलाम रखना है, ना कि हमें विज्ञान और तकनीक का गुलाम होना है। मैंने पढ़ा कि सुपर कंप्यूटर्स जब ईजाद किए गए तो बहुत से विचारक जैसे हम इकट्ठे हुए हैं, उनको बैठाया गया और कहा गया कि इस सुपर कंप्यूटर से आप लोग सवाल पूछेंगे, सुपर कंप्यूटर जवाब देगा। सब लोग कई दिनों की मेहनत करके तैयार करके प्रश्न आए और उन्हें कहा गया कि प्रश्न पूछें तो कोई पूछने को तैयार नहीं, क्योंकि हर एक के मन में संदेह है, हर कोई हारना नहीं चाहता, इसलिए कोई भी सवाल पूछने को तैयार नहीं। सुपर कंप्यूटर तैयार है परंतु सवाल कोई पूछना नहीं चाहता। जब एंकर बार बार, जैसे ऋषिपाल जी यहाँ पर एंकरिंग कर रहे हैं, बार बार कहे कि कोई सवाल पूछे कोई ना पूछे, तो एक छोटा सा बच्चा खड़ा हुआ, उसने अपना हाथ खड़ा किया और उस बच्चे ने कहा कि मैं कुछ पूछना चाहता हूँ। अब एंकर को लगा कि जहाँ इतने बड़े बड़े विद्वान, इतने बड़े बड़े विचारक, इतने बड़े बड़े वैज्ञानिक कोई सवाल नहीं पूछते तो ये बच्चा क्या सवाल पूछेगा। परंतु उस बच्चे ने जो सवाल पूछा और जो उस सवाल के माध्यम से हम सीख सकते हैं, वो शिक्षा के प्रति हमारी दृष्टि को बदल सकता है। उस बच्चे ने सुपर कंप्यूटर से सवाल पूछा, how does it feel to be a super computer? सब सुपर कंप्यूटर बनकर कैसा लगता है? अब सुपर कंप्यूटर की लाल बत्ती भी जले, हरी भी जले, पीली भी जले और अंततः जवाब की कोई पर्ची नहीं निकली। सुपर कंप्यूटर्स हमें सब कुछ दे सकता है, परंतु सुपर कंप्यूटर हमें वो नहीं दे सकता, वो मानवीय प्रेम नहीं दे सकता, वो भाईचारा नहीं दे सकता, वो सकारात्मकता नहीं दे सकता, वो संवेदना नहीं दे सकता, वो हमारे अंदर समानुभूति नहीं दे सकता। सुपर कंप्यूटर सिर्फ और सिर्फ इंटेलिजेंस पर बात करता है। सुपर कंप्यूटर के पास ना कोई इमोशनल क्वोशंट की बात है, ना कोई स्पिरिचुअल क्वोशंट की बात है। कृपा करके अपनी शिक्षा पद्धति को उस सुपर कंप्यूटर जैसा ना बनने दें। उस सुपर कंप्यूटर से हटकर जो मानव बनने की हमें प्रेरणा भगवान ने दी है, जो हमारे अंदर बीइंग की चीज़ें हैं कि हम मानव कैसे बन सकते हैं, इंसान कैसे बन सकते हैं, और वो जो इंडेक्स हैं हमारी शिक्षा पद्धति में ई क्यू और एस क्यू, वो सम्मिलित हों। परमात्मा करे ऐसा दिन आए कि इस शिक्षा पद्धति का दर्शन जिसकी चर्चा हम कर रहे हैं वैसा हो, उसका मूल तत्व वैसा हो, वह शिक्षा राष्ट्र निर्माण में निश्चित तौर पर सहयोग देगी। अन्यथा यह शिक्षा केवल और केवल भौतिक विकास कर सकती है, सर्वांगीण विकास नहीं कर सकती। और कोरोना ने हमें यह सिखाया, कोरोना के समय में हमने सबने सीखा कि लाइफ का बैलेंस कितना इम्पोर्टेंट है। और डब्ल्यू एच ओ भी ये कहती है, विश्व स्वास्थ्य संगठन भी ये कहता है कि हेल्थ के चार पैरामीटर्स हैं, फिजिकल, मेंटल, सोशल और स्पिरिचुअल। इन चारों का साइकिल और बैलेंस मेंटेन करना नितांत आवश्यक है जीवन के लिए। और शिक्षा भी वही जो पूरे का पूरा इन चारों का बैलेंस बनाकर हमें दे सके, एक ऐसा चक्र चले कि जिसमें पूरे का पूरा होलिस्टिक अप्रोच, सर्वांगीण विकास जिसकी चर्चा मैंने आपसे की, वह शिक्षा पद्धति हमारे राष्ट्र में आए और यह राष्ट्र पुनः विश्वगुरु स्थापित हो। इसी कामना और अर्चना के साथ और आकांक्षा के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप सबने मुझे इतने प्रेम और आदर से बुलाया और इतने मान सम्मान के साथ सुना। आप सबके भीतर बैठे शिक्षाविद को प्रणाम करता हूँ और अपनी वाणी को विराम देता हूँ। वंदे मातरम, भारत माता की जय।